एंबियंस इतना ज्यादा मनमोहा के आपको इदम अफ़ानिस्तान की जूल्री देखने को मिल जाती है और काफी रेंज है इंडिया में उनको ट्रेनिंग देते हैं एक बारी ट्रेनिंग खतम हो जाती है तिर वह पीस रहता तो यह कि आदगार रहती है जैसे बच्चे बना के अगर अगर आपने चल्पे नहीं पर मोर एक्साइटिंग वीडियो तो आज हम लोग एक्सप्प्रोर करने आये है एक इवेंट को कवर अप करने आये है जो कि लगा हुआ इस ताइम के लखनाव में बरादरी मस्जित ने जो क्राफ्ट स्टोर है इसका नाम है लखनवी बावर्ची खाने एंड आज हम लोग एक्सप्रोर करेंगे इसी इवेंट को यह काफी एक बहुत ही यूनिक और ब्यूटिफुल इवेंट है लाइक अगर आपको यहां पर बहुत कुछ देखने को मिलने वारा है यहां पे स इसके अंड़र गरेंगे तो आपको इस टोकन लेना पड़ेगा जो कि आपको 30 रूपीस का एस अन्ने हैंकी मिलेगा देखि आप यहां याँका टोकन को 30 रूपीस में यह मिलेगा तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो अभी हम आ चुके हैं एक स्ट्रॉल पर जहां पर देख पारे हूंगे इसका डिजाइन मुझे काफी यूनीक लगा लाइक मतलब लखनों में और भी इवेंट्स होते रहते हैं और यह आपको कुछ यूनीक मिलने वाला लाइक इसका जैसे नाम है कि यह अफगानिस्तान की जूल्री आपको इसमें काफी अलग अलग पैटन्स सब्सक्राइब को मिलने चैनल जाएंगे यह रिंग्स में जायेंगे न इस में मिलने जाएंगे अपको इस पर इसा बार में थोड़ा सा बताएंगे लिए हर तरीके का जूल्डी तों नों ऊता है यह लापस लिग बोलते हैं इस स्टोन के यह ब्रेसलेट, नेकलिसेस, एरिंग्स, चोकर्स, हर्तर तरी पर यह सब आपेंगे हैं और यह वाले होते हैं एंटी जूलिस यह प्राने जूलिस होते हैं हम लोग आ चुके हैं एक और स्टॉल पर जिसमें आपको बर देखने को मिलेगा, न्यू डैली का वर्क है, इस वर्क को क्या बोलते हैं Chips Whit pools Committee JAY,ren… इसे जाएं वर्क अफ्रा जकृशन आपको यह साने मिल जाते हैं जैने आपको अफिताल कंच करते हैं सरे, अधर आपको पेटर्न मिल जाते हैं अभूग चाहिए तो वह प्लोग आप से पढ़ रहे दूम स्कुन सब्सक्राइबा Jonda इतना जादा मनमोह आपको इंदम अट्रैक करने का इतना ब्यूटिफुल लग रहा है आप देख पार होगे इतना ब्यूटिफुली इसने प्रिएट किया गया बनाया गया अद नीचे आप देख पार होगे सारी किसा यहां पर स्टॉल लगी होई है यूणिक चीज़े यह यहां पर लगी होई है and यहां पर वर्क जाता है तो यहां पर हम देखते हैं कोच अभी आगए हैं को अब लोग आगया एक आपको लख्णव काम देखने को मिलने.. इसके बार में आंप जानते है, मा थोड़ा से बताईरी स्टॉल्ल मेरे स्टॉल पर चिकणकारी रिया है, है यहाँ पर पौकली कोटी आप में नीलेगों हिरी उतित, यहां नीटीज है यहां पर आपको मिट्टी के बर्दन देखने को मिल जाते हैं इसमें लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होगा यह बना के घर पे ले जाने के लिए उनकी फर्स्ट टाइम का एक मेमरी के लिए रहता है किया मिट्टी के हाथ का बना हुआ पीस रहता है यह कि आदगार रहती जैसे बच्चे बना के लिए जाते हैं लब यू मॉम डड़ एनिटिंग मेसेज लिखवा के अधिया यह बहार यह अंदर चोटे चोटे से बना रखे हैं यह देखिए यह माचिस के तीली पर वन हुआ है मैं हम से श्टार्टिंग पॉर्ट इस बना है यह उड़ा नियाचर यह बहुत हड़ वर्किंग होती है इस वर्ट फेमस पॉर्ट री और नियामबाद की पॉर्ट्री है काफी ब्यूटिफुली से रिप्रेजेंट भी किया गया है जैसा कि से बताया कि अगर आप चाहें तो इस पर कुछ मेसेज भी लिखवा सकते हैं अगर अपने परिंट से लिखवाना चाहते हैं कोई बच्चा है उस पर लिखवा सकता है लई लव यू मॉम यह देखिया है लव यू मॉम करके उन्हें अगर कुछ करना है मॉम के लिए तो आपको यहां पर भी एक पैटन ऐसा मिलने वाला है तो यहां पर लुग आए हुए तो राजस्थान के स्पेशालिटी होती है जो कि वहां के कंगनन चूरियां होते हैं यहां पर भी आपको ट Reflections जायए जैसा आप जायी के जिस पैटन में चायाएं को आपको मिलने वाले हैं यहां पर जितनी डिजाइन सोती हैं एक पर हैंद्मीड आपको मिलने वाले हैं जो उrick यह बन नाहें का है कि आपको कुछ यहां पर देखने को मिलेगा यहां पर पेहां母 depende को मिल रहे है अभी आगए हम लोग एक और स्टॉल पर इसमें लिखा हुआ है रेखा कृति यह पूरा उत्तर प्रदेश का माम इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगी लेखा कृति जो है वो यू पी के क्राफ्ट पे काम करता है और इसे क्राफ्ट जो अपसलीट हो रहे है imaginique हैं पेंटिड वर्क हैं लेक्वा ट्वाइज हैं मूज क्राफ्ट है इसके अलाबा यहां पर लेकि जो मिरर है इसके बारे में पर बना हुआ है इसके अलाबा आपको और भी आप समान मिल जाएंगे उन अड़ा सा उठाकर जिखा देंगी आध से बनाया जाता है इको फ्रेंडली है रद नदी के किनारे ग्रास होती है मूंज बोलते है उससे बनता है और यह 50-60 साल तक ऐसे ही रह सकता है इसको भीगने ने देना अगर भी किया तो सुखा लेना है जैसे यूश किया वाश किया खूब अच्छे से सुखा लिया तो 50-60 साल चल बदर मेरी द गहना रखे देते हैं जो एल्वीज रखे यह नई रेंज है हुमारी उदेन हैं पिंटेटी ग्लास कैटल भी है आपको अलग अलग चीजहां पर देखने को मिल जाती है वो भी उत्तरा खंट का है नाम इसके बारे में थोड़ा साब जाएंगी मैं अक्चली वी हव बीन अवर्ड़ेड बाइ टाइंस अफ इंडिया ग्रूप फोर क्रियेटिंग जॉब ऑपरचुनिटीज फो अंडर प्रिविलिज ग्ल्स हम लोग दो महीना विलिजर्स में जाते हैं इंडिया में उनको ट्रेनिंग देते हैं एक बारी ट्रेनिंग हा क्ली अब हस्ते कुछ जाते हैं अ फ्रूप लीजर्स बना रही हैं यह मास्ट बन रहे हैं यह एम़्रोइडरी का मैं सब कुछ हैं next सब यह मंतली हां डर्लकी कहें नहां यह म् amigos जान टेंगार प्रसी से से काम अ कर रहे हैं अर्ला नग को वो हम लोग जॉब ऑपुजनिटीज यह गज़ी काची जुब वे लिग कर दे लिए आपको लटीन को पड़ा आपको अर्टीन क्राफ्ट है एंड यह तो नहीं के लिए आ थे खत्यत गार का मैं इसके बारे में थोड़ा से बताएंगी शतार नामा से वो इंटलब यह है और पुरा हैंडमेड वर्क होता है हैंडमेड है जी हैंडमेड है एन जैसे गनेश जी की यह है वाव वाल पेंटिंग है इसका प्राइज क्या होगा इसके अलावा भी आपको अलग अलग चीज़ें यह पूरा आईरन पर किया गया है और यह काफी ब्यूटिफुली से बनाया विगया लाइक अगर आपको कुछ देखने को मिल जाएंगे यहां पर आपको आनिमल्स भी आपर देखने को मिल जाएंगे वह भी आपको आइरन ब यहां पर देखे यह द्रम इसको बजा रहे हैं इसके अलावे यह पर सितार बजा रहे हैं लेकिसों काभी ब्यूटिफुल क्रियेचर आपको क्राफ्ट बहुत अच्छा कुछ देखने को मिलने वाला है तो यह था यहां का इवेंट और यह काफी ब्यूटिफुली से बना को यह सारी चीजें आकर देखने चाहिए लिए इसके साथ करतें वीडियो को एंट प्लीज हैं जरुकर करें इस वीडियो को लाइक करें ओज ज्याय करें और कॉमेंट करके जरू बताएक किया आपको मेरे आज का वीडियो पियासा लगा और आब आप में इस्टेग्राम और फेज उपे फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएगा थैंक यू